ये खबर मैंने आपको सबसे पहले दी, सबसे पहले सबसे पहले चैनल से भी पहले कि दीपिका पादुकोण और आ, Sara और रकुल के फ़ोन जो है, मोबाइल जो है ज़ब्त कर लिए गए हैं। और ऐसे में क्यों ज़ब्त किए गए, क्या होगा उन मोबाइल के ज़ब्त करने से, मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। उनकी forensic जांच कराई जाएगी। forensic जांच में वो तमाम चीज़ें गड़े मुर्दे निकल कर आएंगे जिनको ये दफन कर देना चाहते हैं। Sara, Shraddha, Deepika, रकुल सभी लोगों ने झूठ कहा है, सभी लोगों ने अधिकतर बातों से इनकार किया है। ऐसे में फ़ोन से उनकी पुरानी चैट्स निकाली जाएंगी, पुरानी डिलीटेड फाइल्स रिट्रीव की जाएंगी, पुरानी फ़ोटोज़ निकाली जाएंगी। फ़ोटोज़ पूरी कहानी कहती हैं बॉस। आज की डेट में मॉडर्न एज में स्मार्टफोन के साथ आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, ये आपकी फ़ोन बुक, व्हाट्सएप चैट, आपका जो गैलरी है, फ़ोटो गैलरी, ये पूरी तरह से अगर कोई देखे तो उसे ये पता चल जाएगा कि आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, रिफ्लेक्शन होता है। तो ऐसे में इनके फ़ोन की forensic जांच करके इनके फ़ोन के पुराने सब डिलीटेड फाइल्स, फाइल्स भी काफ़ी सारी होती हैं जो डिलीट की जाती हैं, मेल्स और तमाम फाइल्स, ऑडियो फाइल्स, वो फाइल्स रिट्रीव की जाएंगी। व्हाट्सएप चैट, मैसेंजर, अलग अलग एवेन्यूज़ पर जो चैट्स हैं, बातचीत है, वो कॉल डेटा, क्योंकि एंड टू एंड एनक्रिप्टेड जो चैट्स होते, फ़ोन का जो व्हाट्सएप का जो सिस्टम है उसमें आप इंस्ट्रूमेंट के बिना कुछ नहीं कर सकते हैं। मतलब कोई सिस्टम से कोई नहीं कर सकता, ना आईफोन कर सकता है, ना मोबाइल नेटवर्क कर सकता है। आपका फ़ोन इंस्ट्रूमेंट जिसके पास है वही end to end encrypt chat में वो हो सकता है। हालांकि इसकी बैंड बचकर रह गई जब जो सबसे पहले वो भी पैकेज सबसे पहले मैंने बनाया था दो दिन पहले कि कैसे बैंड बजी व्हाट्सएप की प्राइवेसी की। तो इस जो ये जो चैट है, जो ये मोबाइल जब्त किए हैं, जो ये लोग इनकार कर रहे हैं कि हमने ड्रग कभी नहीं लिया, तो इनके मोबाइल में बहुत सारी चैट्स होंगी जो उन्होंने ऑब्वियसली डिलीट कर दी होंगी, लेकिन मोबाइल तो चेंज नहीं किया होगा। अब अगर किसी के पास बहुत दिमाग होगा तो वो मोबाइल चेंज करके आया होगा, मगर एनसीबी पुराने फ़ोन भी मांगेगी। Sara ने तो साफ कह दिया कि भाई पुराना फ़ोन मेरे पास नहीं है, सत्रह अठारह का फ़ोन उनसे मांगा गया, उन्होंने कहा मेरे मुझे पता नहीं फ़ोन कहाँ है। क्या दीपिका नया फ़ोन लेकर गई थी या फिर पुराना? बड़ा सवाल है, अचानक मेरे दिमाग में आया है कि इतनी अकल तो इन लोगों के पास भी होगी कि वो ऐसा फ़ोन ले जाएं जो कंपैरेटिवली जिसमें ज़्यादा कुछ डेटा नहीं हो। पता नहीं, देखना होगा क्या कैसे निकलता है। बहरहाल एनसीबी forensic जांच करवाने वाली है और फ़ोन से बहुत सारे जो एक चुटकी माल की कीमत जो है वो सामने आने वाली है। क्या पैसे दिए गए, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, कौन-कौन शामिल थे, सब बातें खुलेंगी। बने रहे मेरे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।